नमस्कार, study sir ji में आप सभी का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में NCERT की कक्षा छठी की हिंदी पाठ्यपुस्तक वसंत भाग एक के छठे पाठ पार नज़र के इस पाठ के सारांश और शब्दार्थों को पढ़ेंगे। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले पाठ के लेखक के बारे में जानते हैं। इस पाठ के लेखक जयंत विष्णु नार्लीकर हैं, जिनका जन्म 19 जुलाई 1938 में कोल्हापुर, महाराष्ट्र में हुआ। ये पेशे से भारतीय वैज्ञानिक हैं। इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं धूमकेतु, वामन की वापसी, कृष्ण विवर व नौलखा हार, विज्ञान कथाएं, अंतिम विकल्प, छिपा हुआ तारा, विस्फोट एवं यक्षों की देन। पार नज़र के यह एक बहुत ही रोचक कहानी है जिसमें मंगल ग्रह के जीवन के बारे में बताया गया है। तो आइए पाठ का सार समझते हैं। पार नज़र के पाठ जयंत विष्णु नार्लीकर की एक मराठी कहानी है, जिसका हिंदी में पाठ के रूप में अनुवाद रेखा देशपांडे द्वारा किया गया है। यह कहानी मंगल ग्रह के निवासियों की है। मंगल ग्रह के निवासी जमीन के नीचे रहते हैं। छोटू मंगल ग्रह का एक बालक है। उसके पापा सुरंगनुमा रास्ते से जमीन में जाकर काम किया करते थे। आम आदमी को वहाँ जाने की मनाही थी, पर छोटू अपने पापा का सिक्योरिटी पास लेकर सुरंग में चला गया। छोटू के पापा की उस दिन छुट्टी थी, इसलिए वह पास लेकर चला गया। छोटू ने पास को एक खांचे में डाला और दरवाज़ा खुल गया। छोटू जैसे ही आगे बढ़ता है, सुरंग में लगे निरीक्षण यंत्रों के सहारे सिपाही ने छोटू को पकड़ लिया। निरीक्षक ने छोटू की तस्वीर खींच ली और खतरे की सूचना सिपाहियों को दे दी। सिपाही छोटू को पकड़कर घर छोड़ आए। पापा ने छोटू को बचा लिया।
छोटू के पापा उसे समझाते हुए कहते हैं कि वह जहाँ काम करते हैं, वहाँ आम आदमी बिना खास स्पेस सूट के बिना इस माहौल में नहीं जा सकता। यह स्पेस सूट ऑक्सीजन देता है और ठंड से बचाता है। एक खास किस्म के जूतों और प्रशिक्षण के कारण ही वहाँ चल फिर सकते हैं। छोटू के पापा ने उसे बताया कि मंगल ग्रह के निवासी भी पहले ज़मीन के ऊपर रहा करते थे, परंतु सूरज में परिवर्तन के कारण प्राकृतिक संतुलन बिगड़ जाने से जीव एक एक कर मरने लगे। तब अपने तकनीकी ज्ञान के आधार पर उन लोगों ने ज़मीन के नीचे घर बना लिया। धरती के ऊपर लगे विभिन्न यंत्रों के द्वारा वे सूरज की रोशनी और गर्मी का इस्तेमाल करते हैं। छोटू के पापा ने कहा कि वे और कुछ चुनिंदा लोग यंत्रों का ध्यान रखते हैं। छोटू भी बड़े होकर यही काम करने की इच्छा जाहिर करता है। दूसरे दिन उसके पापा को पता चला कि एक अंतरिक्ष यान मंगल ग्रह की ओर बढ़ रहा है। कॉलोनी प्रबंध समिति की मीटिंग बुलाई गई। कॉलोनी की सुरक्षा की पूरी जिम्मेदारी नंबर एक पर थी। उसने कहा, उनके पास यान को समाप्त करने की क्षमता है। परंतु नंबर दो जो वैज्ञानिक थे, उन्होंने कहा, अगर हम यान को नष्ट करते हैं तो दूसरे ग्रह के लोगों को हमारे बारे में जानकारी मिल जाएगी। नंबर तीन जो सामाजिक व्यवस्था का काम करते थे, उन्होंने कहा कि अगर दूसरे लोगों को हमारे बारे में पता चला तो अगली बार और भी सक्षम यंत्र भेजेंगे। ये बातें हो ही रही थी कि खबर आती है कि यान धरती पर उतर चुका है। छोटू पिता के साथ कंट्रोल रूम में था। उसके पिता ने उसे एक कंसोल दिखाया जिस पर कई बटन लगे थे। उसी समय अंतरिक्ष यान से एक यांत्रिक हाथ बाहर निकला। सभी उसे देख ही रहे थे कि अचानक छोटू ने कंसोल की एक लाल बटन को दबा दिया, जिससे खतरे की घंटी बजी और उसके पापा ने उसे एक थप्पड़ लगा दिया।
परंतु तब तक लाल बटन ने अपना काम कर दिया। यांत्रिक हाथ बेकार हो गया। कुछ दिनों बाद पृथ्वी के अखबारों में खबर छपी कि नासा के तकनीशियनों ने रिमोट कंट्रोल के सहारे वाइकिंग को दुरुस्त कर दिया है और यांत्रिक हाथ मंगल की मिट्टी के नमूने एकत्र कर रहा है। पृथ्वी के वैज्ञानिक मंगल की मिट्टी के अध्ययन द्वारा यह पता लगाना चाहते थे कि मंगल पर जीवों का अस्तित्व है या नहीं। यह प्रश्न आज भी एक रहस्य है। आइए अब पाठ के कठिन शब्दों को जानते हैं। सुरंगनुमा सुरंग जैसा, मनाही मना करना अथवा रोकना, चुनिंदा चुने हुए, निरीक्षक जांच करने वाला, संदेहास्पद संदेह वाली, खैरियत कुशलता, लाजमी जरूरी, प्रशिक्षण ट्रेनिंग, ऊष्मता गर्मी, अडिग अचल अथवा स्थिर, अस्तित्व उपस्थिति, यांत्रिक यंत्र का दरख्वास्त आवेदन अथवा प्रार्थना, निरीक्षण जांचना, उकेरना निकालना, सहसा अचानक, वक्तव्य भाषण, अज्ञात जिसकी जानकारी ना हो, तकनीशियन तकनीकी के कारण, दुरुस्त ठीक, सृष्टि रचना। तो इस प्रकार हमने पार नज़र के इस पाठ के सरलार्थ और भावार्थ को पढ़ लिया है। आशा करता हूँ आपके लिए यह वीडियो मददगार साबित होगी। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल के साथ बने रहें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।